Hello and welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम कुर्ती की cutting karna सीखेंगे, जो कि बहुत इजी मेथड बताने वाली हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे हम फ्रंट एंड बैक दोनों पार्ट एक साथ कट करेंगे, क्योंकि ये कपड़ा प्रिंटेड है। अगर एम्ब्रॉयडरी वाला होता तो हम एक एक करके कट करते हैं दोनों पार्ट्स को। तो प्रिंटेड कपड़े में आप दोनों पार्ट एक साथ कट कर सकते हैं। तो कपड़े को पहले डबल फोल्ड किया है मैंने, उसके बाद एक बारी और फोल्ड करेंगे। तो कपड़ा हमारा टोटल चार फोल्ड में हो जाएगा। उसके बाद आपको अपनी और बंद साइड लेनी है और कपड़े को चार फोल्ड में लेना ही है। यहाँ पे इंची टेप सीधा रखेंगे। सबसे पहले हम निशान लगाएँगे चौदह इंच पे कमर के लिए। यहाँ पे हमने कमर लेनी है और यहाँ पे हमने इक्कीस इंच पे एक निशान लगाना है हिप के लिए। तीसरा निशान हमने लेंथ के लिए लगाना होता है, प्लस हमने दो या तीन इंच मार्जिन लेना होता है, जो कि हम तुरपाई में या सिलाई में फोल्ड करेंगे। और सबसे ऊपर हमने लेना है शोल्डर। तो मैं यहाँ पर बैक नेक छोटा बनाऊंगी। अगर आप डीप बनाना चाहते हैं तो आपको शोल्डर आर्मोल कम लेना होगा। तो मैं बैक में तीन इंच का नेक बनाऊंगी, तो इसीलिए मैंने शोल्डर सात इंच पे लिया है। आर्मोल भी हमें सात इंच पे ही लेना होगा। ये जो होते हैं शोल्डर आर्मोल, ये हम बैक नेक के अकॉर्डिंग ही रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे चेस्ट का चौथाई भाग लेंगे, जो भी आपके मेज़रमेंट है। कमर का यहाँ पे चौथाई भाग लेंगे, यहाँ पे हिप का चौथाई भाग लेंगे। नीचे की ओर भी हमने हिप के अकॉर्डिंग ही रखना है। सभी निशान आपस में मिला देने हैं। आपको चौथाई भाग ही लेना है, क्योंकि कपड़ा हमने जो चार फोल्ड में रखा है इसलिए। दो इंच हमने मार्जिन लिया है। लूजिंग के लिए दो इंच मार्जिन लेना है। एक इंच पे बैक आर्मोल का शेप देना है, ये कुछ इस तरह से देना है, हल्का सा शेप देना है। हाफ इंच का गैप देते हुए हमने फ्रंट आर्मोल का शेप देना है। नेक की cutting हम stitching के समय करते हैं। cutting कर देनी है। cutting करने के बाद यहाँ पे हमने कट लगाने हैं। तो हमने यहाँ पे कुर्ती की cutting कंप्लीट कर ली है। अब बारी आती है स्लीव की cutting की। स्लीव की cutting से पहले हमने कपड़े को चार फोल्ड में रखना है, जैसे कि हमने कुर्ती के लिए रखा था, सेम उसी तरीके से कपड़े को चार फोल्ड में रख लेना है। अपनी ओर आपको बंद साइड लेनी है। नीचे की ओर हमने डेढ़ इंच मार्जिन लेना है, जितना भी आप फोल्ड करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच मार्जिन ले लिया है, निशान लगा लिया है। अब आपको मार्जिन को छोड़ते हुए लेंथ का निशान लगाना है, जो भी आपकी लेंथ है।
अब यहाँ से हमने तीन इंच डाउन करना है। यहाँ से हमने स्लीव की गोलाई लेनी है, जो भी गोलाई है उसका आधा लेना होता है अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे हमने आर्मोल का मेज़रमेंट लेना होता है। साढ़े छः इंच लेने के बाद यहाँ से आपको गोलाई कर देनी है। आर्मोल के पास से भी हमारी स्लीव की फिटिंग होनी चाहिए। डेढ़ इंच हमने मार्जिन लिया है। अब हम इसकी cutting कर देंगे स्लीव की। स्लीव की cutting करने के बाद यहाँ पे हमने कट लगा देने हैं। उसके बाद दो पार्ट ऊपर की ओर उठाएँगे स्लीव की और गोलाई की cutting करेंगे, जो भी हमने गोलाई की है। ये सिर्फ हम दो पार्ट में ही करते हैं। सो हमने यहाँ पे कुर्ती की cutting कंप्लीट कर ली है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.